हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टू माई चैनल आज की वीडियो में फुल सरकल अमरेला लेंगा की कटिंग और स्टीचिंग करना बताएंगे तो मैंने पांच मेटर का मेन फैब्रिक लिया है और तीन मेटर का इनर लिया है पहले हम लेंद का मेजरमेंट करेंगे जैसे लेंगे की लेंद है 40 इंच और उसमें से 2 इंच की बैल्ट लगाएंगे 40 इंच में से 2 इंच माईनस करेंगे तो 38 इंच बचेगा प्लस 1 इंच करेंगे मार्जन के लिए वो दोनों साइड से लाई में जाएगा तो टोटल लेंगे की length 39 inch पर marking कर लेंगे सेम तरीके से waist का measurement करेंगे जैसे waist 32 inch, 2 inch की losing रखेंगे 32 inch plus 2, 34 inch आएगा 34 inch को 8 से divide करेंगे, तो 4.3 inch आएगा waist की marking 4.3 inch पर करेंगे तो यह मैंने यह paper लिया है, इसको fold कर लेंगे length की side पहले हमें इसको two layer में fold करेंगे, और इस तरीके से जब corner से हम से marking करेंगे, तो यह amrela length की marking हो गई, यह इसकी length है, full circle amrela length बनाने के लिए एक बार और fold कर लेंगे तो आप देख सकते हैं, अभी यह four layer में fold है और यह इसकी length है, अब यहाँ से इस तरीके से इसको fold कर लेंगे, यह length है और नीचे से circle बनाएंगे, top side भी marking कर लेंगे, तो सेम तरीके से हम fabric को fold कर लेंगे, देखें यह इसकी width है और यह length है, length की side से पहले इसको two layer में fold करेंगे, और उसके बाद इसको four layer में fold कर लेंगे तो आप देख सकते हैं अब इसमें 4 layer हैं अब folded वाले side से triangle की shape में 8 layer में fabric को fold कर लेंगे इस तरीके से fabric को 8 layer में fold कर लिया है और folded वाले side इसके दोनों corner से किसी भी corner पर हम marking कर सकते हैं ये दोनों side से बराबर है तो आप देख सकते हैं मैं इस वाले corner पर marking करूंगी जैसे मेरी waste है 34 inch तो उसको 8 से divide करेंगे तो 4 point 3 inch पर marking कर लेंगे अब corner से inch tape की help से दोनों side से बराबर करेंगे दोनों point को join करेंगे और गुलाई में marking कर लेंगे इस तरीके से अब यहाँ पर inch tape रखेंगे और नीचे तक 39 inch पर marking कर लेंगे तो इसी तरीके से गुलाई में inch tape रखते जाएंगे और marking करते जाएंगे तो आप देख सकते हैं मैंने यह marking कर लिया है अब points को join कर लेंगे देखें मारकिंग कर लिया है अब इसकी cutting करेंगे और bottom side अलग से पट्टी अटेच करेंगे अब इसकी cutting करेंगे जैसे marking कर रखिया है as it is cutting कर देंगे लेंगे के bottom side से cutting कर लिया है अब extra fabric को निकाल देंगे अब top side से इसकी cutting करेंगे जैसे marking कर रखिया है as it is इसकी cutting कर देंगे तो आप देख सकते हैं full circle amrela लेंगा की cutting कर लिया है अब इसको open करेंगे तो आप देख सकते हैं इसके दो पार्ट की एक साथ cutting हो गई है अब belt की cutting करेंगे width 36 inch पर marking करेंगे और length 5 inch पर marking करेंगे देखे मैंने point में marking कर लिया है अब इन points को join करेंगे और एक straight line draw कर लेंगे अब as it is इसकी cutting करेंगे तो आप देख सकते हैं मैंने belt की cutting कर लिया है अब इसको stitching करते टाइम इसको इस तरीके से fold करेंगे अब inner की cutting करेंगे मैंने 3 meter का inner ले लिया है और इसको 2 layer में fold कर लिया है अब इसको triangle की shape में 4 layer में fold करेंगे ये वाला corner उठाएंगे और triangle की shape दे देंगे इसके उपर main fabric रखेंगे और 4 तरप से set कर लेंगे अब top side से as it is इसकी cutting करेंगे main fabric के बिल्कुल बराबर cutting कर लेंगे और bottom side से inner की 2 inch marking कम कर लेंगे देखे मैंने ये marking कर लिया है अब इसकी cutting करेंगे जैसे marking कर रखे है as it is इसकी cutting करेंगे extra fabric को निकाल देंगे अब इसको open करेंगे देखे एक side fold आ गया है तो इसको cut कर देंगे देखे इनर के दोनों parts को separate कर लिया है अब main fabric को wrong side से रखेंगे और इसके उपर inner रखेंगे चारों तरफ से set कर लेंगे और half inch का margin रखते हुए इसके चारों तरफ सिलाई लगा लेंगे देखे main part पर inner attach कर लिया है सेम तरीके से दूसरे वाले part पर भी inner attach कर लिया है अब main fabric को right side से रखेंगे और इसके उपर दूसरा part रखेंगे देखे दोनों को एक दूसरे की right side रख लिया है अब इसके side में सिलाई लगाएंगे दोनों side six inch पर marking करेंगे और left side zip attach करेंगे three inch पर एक और marking कर लेंगे जहां तक marking कर रखी है वहां तक चारों fabric को बराबर करेंगे और सिलाई लगा देंगे चारों fabric को बराबर कर लेंगे और half inch का margin रखेंगे और सिलाई लगा लेंगे देखे मैंने सिलाई लगा लिया है अब inner को side में कर देंगे और दोनों main fabric को बराबर करेंगे और सिलाई लगा देंगे तो आप देख सकते हैं मैंने ये inner अटेच कर लिया है और सिलाई लगा दिया है side में inner पर अलग सिलाई लगा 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 है और main fabric पर अलग सिलाई लगा है और इस side हम jeep अटेच करेंगे तो पहले belt अटेच करेंगे fabric को right side से रख लिया है और इसके उपर बैल्ट रखेंगे बैल्ट को और मेन फैबरी को राइट साइड से रख लिया है और हाफ इंच का माजन रखते हुए चारों तरफ सिलाई लगा देंगे तो आप देख सकते हैं लेंगे पर बैल्ट अटेच कर लिया है और इसके दोनों साइड सिलाई लगा लिया है इस पर जीप अटेच करेंगे मैंने ये फिटिंग की मार्किंग कर लिया है राइट साइड और मैंने ये जीप ले लिया है जीप को ओपन कर लिया है जिप की जो right side है उसको अंदर की side रखेंगे इस तरीके से और जो marking कर रखिया है उसके ऊपर जिप रखेंगे और सिलाई लगा देंगे जीप के दूसरे part को दूसरी marking पर रखेंगे और सिलाई लगा देंगे देखे, दो इंच बेल्ट पर भी मार्किंग कर लिया है, और मार्किंग के उपर जिप को रखेंगे, बिल्कुल साइड से सिलाई लगाएंगे, जिप के उपर सिलाई नहीं लगाएंगे, अब जिप को बंद कर लेंगे, और सिलाई लगाएंगे, अब दूसरी साइड सिलाई लगाएंगे, पहले डबल सिलाई से लोग कर लेंगे, अब दूसरी साइड टरन करेंगे, फैब्री को इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे, जहां पर मार्किंग कर रखी है, इसके उपर जिप रखेंगे, और दीरे दीरे सिलाई लगाएंगे, अब जिप को ओपन करेंगे, और लास्ट तक सिलाई लगाएंगे, तो आप देख सकते हैं, मैंने जीप अटेच कर लिया है, देखें, जीप को लगाने का बिल्कुल आसान तरीका, मैंने ये बताया है, बिल्कुल फिनिसिंग के साथ जीप अटेच कर लिया है, हाफ बेल्ट में भी अटेच करेंगे, अब बेल्ट को फोल्ड करेंगे, पहले हाफ इंच अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे, और सिलाई वाले पैब्री को अंदर करेंगे, चारो तरफ पैब्री को हाफ इंच फोल्ड करेंगे अंदर की तरफ, और सिलाई लगा देंगे देखें, बैल्ट को अटेच कर लिया है और सिलाई लगा दिया है मैंने ये डोरी ले लिया है इसको सेफटी पिन की हेल्प से बैल्ट के अंदर इंसर्ट कर देंगे और अब चैन को बंद कर देंगे अब इनर को बोटम साइड से फोल्ड करेंगे और सिलाए लगा देंगे चारो तरफ तो आप देख सकते हैं इनर को फोल्ड कर दिया है बोटम साइड से फिनिसिंग के साथ मेन फैब्रिक पर पट्टी अटेच करेंगे मैंने फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है मैंने इनर वाला फैब्रिक की लिया है और तीन इंच पर मार्किंग करेंगे अब सारे पॉइंट्सों को जोईन कर लेंगे और एक स्टेट लाइन डो कर लेंगे अब इसकी cutting करेंगे देखिए मैंने तीन इंच की पट्टी कट कर लिया है इसको लेहंगे पर attach करेंगे लेहंगे को सीधी साइड से रखेंगे और इसके उपर पट्टी adjust करेंगे तो आप देख सकते हैं इसके उपर पट्टी को adjust कर लिया है half inch का margin रखेंगे और चारो तरफ सिलाई लगा लिये अब इसको उल्टी साइड फोल्ड करेंगे पहले इस तरीके से finishing के साथ फोल्ड कर देंगे उसके बाद half inch अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे चारो तरफ से इसी तरीके से फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे तो आप देख सकते हैं बोटम साइड से पट्टी को फोल्ड कर लिया है और सिलाई लगा दिया है finishing के साथ और फुल सरकल अमरेला लहंगा बनके रेडी हो गया है इस तरीके से आप किसी भी साइज का लहंगा बना सकते हैं फ्रेंड्स अगर आपको कहीं पर भी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स करके पूछ सकते हैं तो मैं आपका reply जरूर करूँगी अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट्स करके जरूर बताना की वीडियो कैसी लगी थैंक्यू सो मच